Welcome है जी आप सभी का marketanalysis की इस वीडियो में। मैं अभिषेक Trader Desi Ratlami. आज निफ्टी की एक्सपायरी थी और निफ्टी में हमने बहुत बढ़िया स्कैल्प करे हैं, ठीक है। और लास्ट में 3 बजे हमने एक zero Hero भी प्लान करा था जिसमें पैसा लगभग 3 गुना हुआ है, ठीक है जी। मैं लाइव भी आया था यूट्यूब पे, मैंने लाइव स्ट्रीम में भी आपको बताया था, टेलीग्राम पे आपको इन्फॉर्म भी करा था। मैंने 2:30 बजे ही बोल दिया था आपको कि 3 बजे हम zero Hero प्लान करेंगे, ठीक है जी। अब कल है सेंसेक्स की एक्सपायरी, तो आज हम सेंसेक्स को देखने वाले हैं, ठीक है। सेंसेक्स का एनालिसिस करने वाले हैं कि सेंसेक्स में हमें क्या दिख रहा है, ठीक है। अगर हम कैंडल्स को देखें तो लगातार एक डाउनफॉल दिख रहा है हमें, ठीक है। और ये यहाँ पर एक मेजर लेवल भी हमें दिख रहा है आता हुआ, वो है 72,000 का, ठीक है। ये एक मेजर लेवल है, इसका आप नज़र में रखिएगा, ध्यान रखिएगा, ठीक है जी, कि ये एक 72,000 का लेवल कल अगर इसको ब्रेक करता है तो यहाँ पे हमें कुछ बड़ा देखने को मिलेगा, ठीक है, ये वाला लेवल, ठीक है। अभी मार्केट कहाँ पर क्लोज हुआ है, 72,440 के आसपास, ठीक है। तो देखिए अगर हम टेक्निकली देखें तो हमें क्या दिख रहा है। टेक्निकली अगर हम देखें तो ये वाला एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है यहाँ पर इस लेवल पे, जहाँ से इसने आज रिजेक्शन लिया है, ठीक है। यहाँ पर भी है, ठीक है, ये वाला अगर यहाँ से अगर मार्केट ऊपर निकलता है कल, कहाँ से, ये वाला लेवल, ठीक है। अभी मैं डे टाइम फ्रेम पे हम देख रहे हैं, ठीक है, 72,485, ठीक है। ये आप नज़र में रखिएगा, अगर कल इसके ऊपर निकलता है तो हम अपना व्यू पूरा ऊपर साइड का रहेगा, ठीक है। लेकिन जब तक इसके नीचे है 72,485 के, तब तक अपना पूरा व्यू डाउन साइड का ही होने वाला है, ठीक है जी। अगर हम टेक्निकली देखें कि हमें कौन कौन से क्या क्या लेवल्स दिख रहे हैं, तो देखिए सबसे पहले ऊपर साइड का देख लेते हैं, ठीक है। आपको एक दिख रहा होगा यहाँ पर, देखिए पहले भी इस लेवल पे मार्केट आया है और यहाँ से ऊपर गया है, दोबारा इस लेवल पे आया है, यहाँ से फिर ऊपर गया, अब दोबारा इसी लेवल को टच करने के लिए मार्केट आ रहा है। कौन सा लेवल, 72,000 का, ठीक है। तो अगर हम फिबोनाची के हिसाब से देखें तो हमें क्या दिख रहा है, ठीक है। फिबोनाची लेवल के हिसाब से अगर हम देखें तो हमें क्या दिख रहा है पहले वो देख लेते हैं। सारा कुछ डिस्कस करेंगे कि अप साइड के हमारे क्या क्या ट्रेड होने वाले हैं, डाउन साइड के क्या क्या ट्रेड होने वाले हैं, ठीक है। एक तो ये वाला दिख रहा है यहाँ पे हमें लेवल, ठीक है। उसके बाद दूसरा लेवल और हम देख लेते हैं इस फिबोनाची के हिसाब से, तो एक और है यहाँ से ही, ठीक है, यहाँ से ही एक और हम निकाल लेते हैं।
ये वाला, ठीक है। तो यहाँ पे हमें कौन सा दिख रहा है लेवल, वो दिख रहा है यहाँ पे इस कैंडल के जस्ट हाई पे, ठीक है। तो ये हमारे दो फिबोनाची के लेवल्स हो गए हैं, क्लियर है। अब देखिए मैं आपको बताता हूँ क्लियर कि अगर मार्केट कल अगर मार्केट यहाँ से, अगर अभी आज की क्लोजिंग कहाँ पर हुई है ये देखिए 72,400, ठीक है। अगर मार्केट कल आज के लो को ब्रेक करता है, ठीक है, आज का ये जो लो है, कौन सा लो है, ये वाला, ठीक है, ये आज का लो है, इसको नज़र में रखिए, कौन सा, 72,341। अगर कल मार्केट इसको ब्रेक करता है तो सीधा सीधा हमें टारगेट यहाँ से देखने को मिल जाएगा 72,000 के लेवल पे, ठीक है। फिर हम 72,000 के लिए ही एम करेंगे अगर यहाँ से ब्रेक होता है तो, ठीक है। यहाँ से फिर अगर कुछ रिवर्सल दिखेगा तो हम यहाँ से रिवर्सल प्लान करेंगे, ठीक है, इतना क्लियर है। अगर मान लीजिए कि यहाँ से भी नहीं संभलता है मार्केट, अगर मान लीजिए कि मार्केट यहाँ से भी नहीं संभलता है तो अपना जो सेकेंड टारगेट होगा, ठीक है, सेकेंड टारगेट अपना होगा ये वाला, ठीक है, कौन सा, 72,800 का, ठीक है। यहाँ का अपन एम करेंगे सेकेंड टारगेट, यहाँ से वापस यहाँ तक के लिए, ठीक है। ऐसा नहीं है कि हम सिंगल एक ही ट्रेड को इतना लंबा होल्ड करेंगे, जी नहीं, हम यहाँ पे प्रॉफिट बुक करेंगे, फिर यहाँ पे मार्केट टाइम पास करेगा, कंसोलिडेशन कंसोलिडेशन टाइम पास करेगा, उसके बाद इसको ब्रेक करेगा या फिर मार्केट को ऊपर जाना होगा तो ऊपर जाएगा। कुछ इस तरह से मार्केट का सेंटीमेंट है, कुछ इस तरह से मार्केट का बिहेवियर है, ठीक है। आपको अच्छे से क्लियर समझना होगा ये सारी बातों को कि मार्केट कैसे वर्क करता है, समझ रहे हो, मार्केट का वर्क करने का तरीका क्या है। ऐसा नहीं है कि वो सिंगल कैंडल में ही यहाँ आ जाए, ऐसा नहीं है कि वो एक ही दिन में यहाँ आ जाए, ठीक है। मतलब एक ही दिन का कहने का मतलब है कि एक ही कैंडल में हो सकता है कि यहाँ से मार्केट को 72,000 के लेवल तक आने में सुबह से शाम भी हो जाए, समझ रहे हो। अब देखिए कल अगर गैप अप होता है, ठीक है, कि मार्केट का ट्रेंड अप है, तो अपना सीधा सीधा फर्स्ट टारगेट अगर हम देखें तो अपना सबसे पहले फर्स्ट टारगेट रहेगा ये वाला, ठीक है, 72,986 का, ठीक है, ये क्लियर है। अब देखिए, अब यहाँ पे क्या हमें कुछ ट्रेंड लाइंस दिख रही है, क्या हमें कुछ ट्रेंड लाइन दिख रही है? तो जी हाँ, हमें एक ट्रेंड लाइन बनती हुई दिख रही है। देखिए मैं आपको बताता हूँ क्या ट्रेंड लाइन है, ये वाली देखिए, एक तो ये वाली ट्रेंड लाइन है, ठीक है। उसके बाद देखिए और क्या ट्रेंड लाइन दिख रही है हमें, और देखिए एक और अगर हम ट्रेंड लाइन देखें तो यहाँ से क्या ये ट्रेंड लाइन बन सकती है? जी नहीं, इसको हम रहने देते हैं, यही ट्रेंड लाइन हमारे लिए ठीक है। ये तो हम डे टाइम फ्रेम पे देख रहे हैं। अब देखिए मैं 5 मिनट में आपको बताता हूँ, 5 मिनट में मैं आपको समझाता हूँ, ठीक है। तो देखिए जो हमने ट्रेंड लाइन ड्रॉ करी है, ठीक है, ये तो अपने टारगेट हो गए, इन सभी को मैं हटा देता हूँ, एक बार क्लियर मैं समझा देता हूँ आपको, ठीक है। ये अपना लेवल है कुछ इस तरीके से, ठीक है। अगर हम देखें तो ये वाला लेवल है, ठीक है। यहाँ से अगर निकलेगा तो हमारा एम रहेगा 72,000, ठीक है, सीधा सीधा यहाँ से अगर निकलेगा तो, यहाँ से अगर निकलेगा तो, ठीक है। और अगर ऊपर साइड का है तो ये अपना फर्स्ट टारगेट है, ये वाला अपना फर्स्ट टारगेट है, ठीक है। इतना समझ में आ गया। अब देखिए अभी का क्या दिख रहा है सीन, अभी का देखिए ये है आज के मार्केट का लो, ठीक है, आज के मार्केट का लो है। और ये जो हमने ट्रेंड लाइन बनाई है, ठीक है, उसको टच करके ही गया है, ठीक है जी। अगर कल मार्केट अप साइड दिखाता है तो ये रहेगा अपना फर्स्ट टारगेट, ठीक है। यहाँ से भी अगर ऊपर निकलता है तो सेकंड टारगेट होने वाला है अपना ये वाला, कौन सा, 72,900 का, ठीक है। 72,986 के लेवल पे अपना सेकंड टारगेट हम देखने वाले हैं। यहाँ से भी अगर ऊपर गया, ठीक है, मान लीजिए कि मार्केट यहाँ ओपन हुआ तो ये अपना फर्स्ट टारगेट है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ से अगर कुछ रिवर्सल आया तो ठीक है, नहीं तो सेकंड टारगेट अपना सीधा सीधा ये रहेगा, ठीक है, ये वाला लेवल ध्यान रखिएगा। अगर यहाँ से कुछ रिवर्सल आया तो हम प्लान करेंगे वापस से नीचे के लिए, अगर रिवर्सल नहीं आया तो अपना थर्ड टारगेट रहेगा ये वाला, ठीक है। अगर यहाँ से कुछ रिवर्सल बनता है तो हम वापस से रिवर्सल प्लान करेंगे, ठीक है जी, ध्यान रखिएगा। अगर ऐसा नहीं होता है, अगर मान लीजिए कि ऐसा नहीं होता है और मार्केट का ट्रेंड अभी डाउन साइड का है और मार्केट वापस से कल भी अगर डाउन ट्रेंड में चलता है तो हमें क्या देखना है, कैसे हमें वर्क करना है वो समझिए। अगर डाउन ट्रेंड में रहा कल भी तो सीधा सीधा अभी मार्केट किस लेवल पे है, अभी मार्केट किस लेवल पे, एक मैं इन सभी को हटा देता हूँ वापस से। अभी मार्केट किस लेवल पे है ये देखिए, 72,440 के लेवल पे है, ठीक है। अगर मार्केट कल इस लेवल को ब्रेक करेगा, ठीक है, किसको ध्यान से सुनिए, कल अगर मार्केट ओपन होता है यहाँ कहीं पे और अगर इस लेवल को ब्रेक करता है तो सीधा सीधा अपना फर्स्ट टारगेट रहेगा 72,000 का, ठीक है, सीधा सीधा अपना फर्स्ट टारगेट है 72,000 का, ठीक है। अगर यहाँ से यहाँ पे संभलता है, यहाँ पे कंसोलिडेशन करता है और ऊपर साइड का हमें ट्रेड दिखाता है, तो हम वापस से रिवर्सल प्लान करेंगे 72,000 से ऊपर साइड के लिए, ठीक है। ये कुछ मेजर लेवल है 72,000 का। अगर ये टूटता है, अगर कल 72,000 का लेवल भी ब्रेक होता है तो फिर अपना सीधा सीधा टारगेट दिख जाएगा हमें 71,500 का, ठीक है। फिर अपन अगला टारगेट देखेंगे 71,500 का, ठीक है जी। लेकिन जहां तक मुझे लगता है कि ये लेवल कल नहीं ब्रेक होना चाहिए, ये एक मेजर लेवल है, ये ब्रेक नहीं होना चाहिए कल के दिन, ठीक है जी। टेक्निकली के हिसाब से तो यही दिख रहा है, बाकी फंडामेंटल अगर कुछ न्यूज़ वगैरह आ जाती है तो वो बात एक अलग है, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आज आपने बढ़िया प्रॉफिट करा होगा। आज आपका कितना प्रॉफिट रहा या फिर कितना लॉस रहा, कमेंट जरूर कीजिएगा।